गुड बॉर्णिंग एवर्मान जायका सिखा की रसोई से आज सभी का स्वागत करती हूँ गर्मी का मौसम चल रहा है और कुछ ठंडा पीने का मन जरूर करता है आप सभी लसी पीते होंगे, आमकपना पीते होंगे, सरवत पीते होंगे वगरा वगरा बहुत कुछ पीते होंगे आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिहार का स्पेसल सत्तू ड्रिंक सत्तू ड्रिंक बनाने के लिए जो सामगरी लगेगी वो है सत्तू यह चना सत्तु अगर यह मार्केट में मिलता है अगर आपके पास नहीं है तो आप चना को भून के पीश सकते हैं ये है चना सत्तू, प्याज, बारी कटा हुआ प्याज, बारी कटी हुई धनिया, ये नेम्बू, स्वादानुसार नमक, बुना हुआ जीरा, वन छोटा स्पून अजवाइन और वन चिली है जिसको मैं बारी की काट ली हूँ, तो चलिए सुरू हो जाते हैं, बिहार का स्पे दस चमच सत्तू ली हूँ, मुझे दो ग्लास बनाना है, इसलिए मैं दस चमच ली हूँ, आप अपने हिसाब से सत्तू ले सकते हैं, अगर आपको पतला गोल चाहिए, तो सत्तू की क्वांटिटी कम रखेएगा, ज्यादा गाढ़ा चाहिए, तो आप सत्तू थोड़ा ज् मैं टैनिस पूल ली हूँ, इसमें अब मैं मिलाओंगी एक बारिक कटा हुआ प्याज, अजवाईन, भुना हुआ जीरा, और बारिक कटी हुई हरी मिर्च, और स्वाद अनुसार नमक, प्लेन नमक, और काला नमक, और इसको मैं अच्छे से मिलाओंगी, इसको मैं अच्छे से मिलाओंगी, ये देखिए मेरा तयार हो गया है और इसमें मैं पानी मिलाओंगी, आपको थोड़ा थोड़ा पानी डालना है जिससे की बुटलिया नहीं पड़े लंप्स नहीं पड़े और इसको दीरे दीरे मैं मिलाऊंगी और दीरे दीरे इसमें मैं पानी भी डालूंगे आप इसको अच्छे से एक मिनिट तक मिलाइए जिससे की अच्छे से सत्तू पूरा मिल जाए इसमें पानी और थोड़ा पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ा सा पानी इसमें और पड़ेगा तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाऊंगी चुकि मैं दो गलास बना रही हूँ इसलिए पानी में और मिलाऊंगी लेखे ये पूरा मिल गया है और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हरी धनिया इसमें आप पड़ीना पत्ता भी डाल सकते हैं चुकि धनिया पत्ता भी ठंड़क पहुचाता है और हेल्थ के लिए अच्छा है तो मैं इसमें धनिया मिलाई हूँ और अब मैं इसमें मिलाऊंगी नीबू और अब मैं इसमें नीबू भी डालूंगी देखे दोस्तों मैं नीबू भी मिला चुकी हूँ और मेरा ये सर्वत रेडी हो गया है और इसको मैं ग्लास में सर्व करूंगी ये रहा मेरा ग्लास मैं आपको सर्व करके दिखाते हूँ देखे दोस्तों मैं इसको सर्व कर रही हूँ दोस्तों मैं इसको ग्लास में सर्व कर चुकी हूँ और मेरा सत्तू स्पेसल बिहार का सत्तू ड्रिंक बन के तयार है जो की गर्मियों में बहुती ठंड़क पहुँचाता है और हेल्थ के लिए बहुती अच्छा है आपके घर अगर कोई गेस्ट आ जाये तो आफटाफट इसको बना के उसको सर्व कर सकते हैं खुद भी पी सकते हैं गर्वालों को पिला सकते हैं और इससे हेल्थ भी आपका स्वस्त और अच्छा रहेगा तो दोस्तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और मुझे डेल सारा प्यार दीजिए ओके दोस्तो बाबाइ